सर जैसा आप देखते हैं कि जब भी पॉलूशन की बात आती है, पराली जलानी की बात आती है और किसानों पर प्रश्ण चिन्न लगाये जाते हैं मेरा यह मानना है कि देश में कोई भी किसान पराली खुध से नहीं जलाना चाहता है। जब वो पराली जलाता है, तो सबसे पहले नुकसान तो उसको स्वयम को और उसको परिवार को होता है। तो इस इशू को एड्रेश करने की जिम्मेदारी सभी सरकारों की होती है। पराली ना जलाने के लिए एक हजार रुपए कॉम्पेंसेशन पंजाब सरकार की तरफ से और केंद्र सरकार से मांगा है कि पंद्रा सो रुपए अगर केंद्र सरकार भी उस पर एड़ान कर दे तो ये परयाफ्त राशी होगी और ये बहुत अच्छा प्रयास होगा तो क्या केंद्र सरकार इसके लिए रेडी है और उनका इस पर क्या प्रयाश है ये मेरा पहला प्रशना पराली को जलाने से रोकने के लिए अगर लॉंग टर्म और सस्टेनेबल आंसर खोजना है तो क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन एक बहुत फंडामेंटल और क्रिटिकल पेरामे से पंजाब सरकार ने ये ओफर दिया है केंद्र सरकार को कि जो MSP में डिफरेंस है धान में और बाकी के फसलों में वो वो अपने पंजाब सरकार की तरफ से कॉंपेंसेट करेंगे और MSP देंगे केंद्र सरकार क्या इसके लिए तयार है और इसी सेशन से क्या केंद्र सरका इसको लागू करने के लिए तयार। पराली को ना जलाने के लिए जो कामपनसेशन देनी बहुत जरूरी है। से आप रोक सकते हैं पंजाब सरकार ने यह offer दिया है कि प्रति एकड़ पराली ना जलाने के लिए 1000 रुपए compensation पंजाब सरकार की तरफ से और केंद्र सरकार से मांगा है कि 15 500 रुपए अगर केंद्र सरकार भी उस पर एड़ान कर दे तो यह पर्याप्त राशी होगी और यह बहुत अच्छा प्रयास होगा तो क्या केंद्र सरकार इसके लिए रेडी है और उनका इस पर क्या प्रयाश है यह मेरा पहला प्रशना पराली को जलाने से रोकने के लिए अगर लॉंग टर्म और सस्टेनेबल आंसर खोजना है तो क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन एक बहुत फंडामेंटल और क्रिटिकल पैरामेटर है क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन के लिए सबसे महत्वपूर्ण बात यह है सर कि एक तो MSP है क्या किसान को परियापत MSP मिलती है और अगर उस फसल पर MSP मिलती है तो पैडी जो धान है उसके MSP में कितना डिफरेंस है पंजाब सरकार ने ये offer दिया है केंदर सरकार को कि जो MSP में difference है धान में और बाकी के फसलों में वो वो अपन पंजाब सरकार की तरफ से compensate करेंगे और MSP देंगे केंदर सरकार क्या इसके लिए तयार है और इसी सेशन से क्या केंद्र सरकार इसको लागू करने के लिए तयार?